हम सबको पता है हमारा बजट हाल ही में आया है। तो आज के इस वीडियो में हम बेनिफिट्स ऑफ द बजट की बात करेंगे और कमिंग वीडियो जो कि संडे को आएगा उसमें हम डिटेल बजट को डिस्कस करेंगे। सो, आज का वीडियो स्टार्ट करती हूँ benefits of budget from 2024 और स्पेशली किन के लिए, middle and the lower class people के लिए। यहाँ पे जो पहला पॉइंट है, rationalisation of capital gain tax. Rationalisation of capital gain tax मतलब क्या है कि इन्होंने प्रोसेस को क्या किया है, सिंप्लीफाई किया है। प्रोसेस को क्या करने की कोशिश की है यहाँ पे, सिंप्लीफाई करने की, या जो टैक्स लॉज हैं या जो रेगुलेशंस थे किसके ऊपर, कैपिटल गेन टैक्स के ऊपर, उन प्रोसेस को इन्होंने एज सिंपल एज बनाया ताकि वो प्रॉफिट में कन्वर्ट हो सके। या यूँ कह सकते हैं कि जो इन्वेस्टमेंट है, जो एसेट या स्टॉक, बॉन्ड, रियल एस्टेट या बिजनेस, इनमें क्या होगा, ये जितने ज़्यादा सिंप्लीफाई होंगे उतने ज़्यादा इसमें क्या हो सकता है, इन्वेस्टमेंट बढ़ सकती है। तो इन शॉर्ट यदि यहाँ पे बात करें तो इन्होंने क्या-क्या चीज़ों को रैशनलाइज किया है, जैसे कि टैक्स रेट को मैंने कहा सिंप्लीफाई किया, या सिंप्लीफाई में दूसरा वर्ड मैं यहाँ पे यूज़ कर सकती हूँ कि इन्होंने क्या किया कि जो कॉम्प्लेक्सिटी थी यहाँ पे, उस कॉम्प्लेक्सिटी को इन्होंने रिड्यूस किया, ठीक है। या जो लूपहोल्स थे, जो भी कुछ इसके अंदर हम एग्जेम्पशन की बात किया करते थे, इनको यहाँ पे इन्होंने क्या करने की कोशिश की, एग्जेम्प्ट करने की कोशिश की। तो यहाँ पे हम इन शॉर्ट क्या कह रहे हैं, rationalisation of the capital gain tax. तो इस पे यदि हम समझें रैशनलाइजेशन ऑफ, um, गेन टैक्स के ऊपर, तो यहाँ पे देखो इन्होंने क्या किया कि short term capital gain tax को इंक्रीज करके कितना किया है, 20% में यहाँ पे इन्होंने किया। या क्यों ये कह सकते हैं कि लॉन्ग टर्म कैपिटल टैक्स को भी कितना 12.5% किया, या एग्जेम्पशन लिमिट जो थी कैपिटल गेन टैक्स की उसको भी यहाँ पे इन्होंने इंक्रीज किया। तो ये इसमें हम क्या कह सकते हैं कि भाई नंबर ऑफ टैक्स रेट या जो ब्रैकेट्स है उसको इन शॉर्ट इन्होंने क्या किया, यहाँ पे रिड्यूस किया, इंक्रीज किया threshold tax means exemption limit को भी यहाँ पे इन्होंने क्या किया, इंक्रीज किया। यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि 1.25 लाख पर ईयर के हिसाब से हम यहाँ पे कर सकते हैं। तो इन शॉर्ट इसका क्या बेनिफिट होगा, जो मैंने पहले ही पेज पे कहा कि middle class and lower middle class people को या Lower Class पीपल को इसका बेनिफिट होगा। तो पहले तो ये होगा कि लोगों के बीच में क्या है कि इनको लेके क्या आएगी, क्लैरिटी आएगी या सर्टनिटी आएगी, किसके लेके, किन, किन लोगों को, जो टैक्स पेयर्स है हमारे कंट्री के अंदर। या, अ, दूसरा चीज़ ये होगा कि जैसे कि इन्होंने इन टैक्स को क्या किया है, सिंप्लीफाई किया है कैपिटल गेन टैक्स को, तो इसकी वजह से इन्वेस्टमेंट यहाँ पे बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी तो इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि हमारी इकोनॉमिक जो एक्टिविटी है वो यहाँ पे क्या होगी, बढ़ेगी। टैक्स इवेजन या जो अवॉइडेंस, ये जो चीज़ें पहले चलती थी वो भी अब क्या होगी, यहाँ पे कम होगी या रिड्यूस होगी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे क्या कहा है इन्होंने, employment generation. Employment generation of course अब यदि ये Middle Class या Lower Class लोगों के लिए इसका बेनिफिट है। तो हम लोगों को सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या होती है कि हमारे पास एम्प्लॉयमेंट होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे इस बजट में इन्होंने इस जनरेशन पे मीन्स एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करने में फोकस दिया है। तो सबसे पहले इन्होंने यहाँ पे क्या कहा है कि reimbursement of the employers contribution to किसके अंदर, EPFO for the additional employees. तो यहाँ पे पहले समझते हैं कि रीइंबर्समेंट ऑफ द एम्प्लॉयर्स क्या है। Reimbursement of the employers means क्या हो सकता है कि रीपे करना है इनको, कि इनको जो भी एम्प्लॉयज़ है ना उन्हें रीपे करना है या उन्हें कंपनसेशन देना है या कंपनसेट करना है। तो किस तरीके का इसको हम किस तरीके से जोड़ सकते हैं कि इनको ये बेनिफिट होगा। तो देखो वर्क रिलेटेड एक्सपेंसेस, जैसे कि वो कहीं से एक प्लेस से दूसरे प्लेस जा रहे हैं तो मीन्स क्या मिलेगा इनको, यहाँ पे ट्रैवल कॉस्ट मिलेगा, ट्रेनिंग्स मिलेगी, ठीक है, या कह सकते हैं एम्प्लॉयर प्रोविडेंट बेनिफिट, यहाँ पे ईपीएफओ मैंने लिखा ही है कि यहाँ पे भी इनको बेनिफिट मिलेगा, एजुकेशनल असिस्टेंस मिलेगा। ये देखो यहाँ पे लिखा है internship support of the youth, means youth को भी क्या है कि आपका एक एजुकेशन लेते हुए आपको इंटर्नशिप की सपोर्ट मीन्स यहाँ पे मिलेगा। स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा होंगे, अलाउंसेस ये लोग देंगे। रीएम्बर्समेंट मतलब यहाँ पे वर्ड क्या यूज़ हुआ है कि डायरेक्ट पेमेंट होगा कि इनको एम्प्लॉयर को, जो किसके अंदर इनको मिलेगा, बेनिफिट प्रोवाइडर के अंदर इन्हें मिलेगा। या कह सकते हैं कि एक्सपेंस क्लेम जो भी है वो पर्टिकुलर जो एम्प्लॉय है जिसे इस प्लेस से जाके इस प्लेस तक जाना है तो वो अपना एक एक्सपेंस सॉरी एक्सपेंस क्लेम भी करेगा। नेक्स्ट यहाँ पे हमने क्या कहा कि यूथ को भी इंटर्नशिप सपोर्ट स्कीम्स यहाँ पे लाई गई है and the skill development programmes भी क्या है लॉन्च किए गए हैं। Now the increase standard deduction, पहले तो ये समझते हैं कि स्टैंडर्ड डिडक्शन को जो यहाँ पे इंक्रीज किया है इसका पर्टिकुलर मीनिंग क्या होता है। सी इसका सिंपल मीनिंग क्या है कि गवर्नमेंट ने रेस किया है मिनिमम अमाउंट ऑफ इनकम, कि जैसे पहले कितना था, यहाँ पे देखो इन्होंने यहाँ पे क्लियर कहा कि पहले कितना फिफ्टी थाउजेंड का यहाँ पे स्लैब था, पर अब इसको इंक्रीज करके कितना किया है seventy five thousand, which mean कि अब जो भी Middle Class या Lower Class जो इंसान है यदि उसका इनकम सेवेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास है या उससे कम है तो ऐसे इंसान को या ऐसे बंदे को अब यहाँ पे क्या है डिडक्शन मिलेगा, मीन्स उसे अब टैक्स टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। तो ये इन्होंने यहाँ पे ये थर्ड हमें बेनिफिट दिया है कि हायर स्टैंडर्ड डिडक्शन जो कि रिड्यूस क्या करेगा टैक्सेबल इनकम। जैसे कि यहाँ पे अगेन I repeat, मैंने क्या कहा कि कोई एक पर्सन है उसका इनकम पहले कितना था फिफ्टी थाउजेंड है, यदि फिफ्टी थाउजेंड के अबाउ होता था तो उसे इनकम टैक्स देना पड़ता था, पर अभी इसको इन्होंने क्या किया है सेवेंटी फाइव थाउजेंड के स्लैब में यहाँ पे लाया है। मीन्स प्रीवियस स्टैंडर्ड कितना था फिफ्टी थाउजेंड, अभी इसको इंक्रीज करके इन्होंने न्यू स्टैंडर्ड कितना लाया है सेवेंटी फाइव थाउजेंड।
तो अब ये हाई स्टैंडर्ड डिडक्शन बेनिफिट किस तरीके से हमें मिलेगा कि भाई इसका मीनिंग क्या है कि इन्होंने सिंप्लीफाई किया है अगेन टैक्स फाइलिंग को। मीन्स क्या है, more in means fewer tax payer need to itemise deduction. तो ये reduce tax liability, tax liability को यहाँ पे इन्होंने रिड्यूस किया है। मीन्स मोर इनकम जो है अभी के समय में क्या किया गया है, एग्जेम्प्ट किया है किसमें से, टैक्सेशन से। क्योंकि देखो इनिशियल कितना था, फिफ्टी थाउजेंड था, अब कितना है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड है। तो मतलब ऑब्वियस है कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड जो क्या हुआ है यहाँ पे इंक्रीज हुआ है। तो मीन्स क्या हुआ, टैक्स लाइबिलिटी भी यहाँ पे रिड्यूस हुई। टैक्स टेक सॉरी इंक्रीज होगा आप इस वजह से टेक होम पे, means tax payer keep more of their hard earn money. You getting my point. और मोस्टली इस इस अमाउंट के बीच में ये जो fifty thousand to seventy five thousand, इसमें मोस्टली तो middle class and the low income group ही होता है। तो अब ये पर्टिकुलरली इसका क्या बेनिफिट होगा, जो मैंने पहले वर्ड यूज़ किया, तो इसका पहले सबसे इंपॉर्टेंट किसको, एज यूजुअल जो हमारा आज का वीडियो ही है, कौन, लो और Middle Class या मिडिल इनकम अर्नर, जो इनका मीन्स वो लोग जो may not may sorry may not have may itemise the deduction. Second, इसका बेनिफिट किसको होगा, जो सैलरीड एम्प्लॉय है, ठीक है, not even many business related, means उनका भाई एक ही चीज़ है, वन सोर्स है, वो है उनका सैलरी, जो क्योंकि वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या कहीं पे प्राइवेट में भी वो क्या है, एम्प्लॉय है, ऐसे लोगों को भी इसका क्या होगा, बेनिफिट होगा। और तीसरा जो रिटायर है, अब रिटायर है मतलब क्या है कि उनका इनकम सोर्स जो है ना एक लिमिटेड है, तो ऐसे में भी ये जो स्टैंडर्ड डिडक्शन को इंक्रीज किया है इसका हमें क्या होगा, बेनिफिट होगा, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम that यहाँ पे नेक्स्ट क्या है, न्यू इनकम टैक्स स्लैब इन्होंने लाए हैं। देखो अब बजट ने इंट्रोड्यूस किए new tax new income tax slab. तो जैसे कि यदि कोई किस uh, कोई इंसान है जिसका जीरो टू थ्री लाख के बीच में होगा तो उसे इनकम टैक्स कितना स्लैब जो है वो नील है, three to seven lakh five percent है एंड वाइस वर्सा। ये आप प्लीज़ पढ़ लीजिए, पर हाँ किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इस स्लैब को थोड़ा सा प्लीज़ याद रखने की कोशिश ज़रूर कीजिए। Now the next जो um, इस बजट में um, रखा है वो है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट। देखो इस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में यहाँ पे मैंने तीन पॉइंट्स लिखे हैं। जैसे कि इसमें मैंने क्या कहा कि बिहार इस स्टेट को इन्होंने 26,000 करोड़ दिए, किसके लिए, रोड प्रोजेक्ट के लिए, और आंध्र प्रदेश की जो कैपिटल अभी बन रही है उसके लिए इन्होंने दिए 15,000 करोड़। तो कुल मिला के यहाँ पे वर्ड क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट। तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट मीन्स क्या है कि इन्होंने एक्सेस एक्स्ट्रा फंड एलोकेट किया है किसके लिए, जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए आपको रोड एंड हाईवेज बनाना है, जैसे यहाँ पे बिहार में आपको दिख रहा है, ये बात अलग है कि बिहार का हर ब्रिज जो भी नदी के ऊपर बनाया गया है वो गिर रहा है, पर स्टेट गवर्नमेंट वो क्यों गिर रहा है या सेंट्रल गवर्नमेंट ये नहीं देख रहा है कि वो ब्रिज क्यों गिर रहे हैं, पर still they are providing the money ताकि वो वहाँ के जो रोड प्रोजेक्ट्स हैं वो और अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर सके। तो यहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट ये वाला जो वर्ड मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, इसका सिंपल सा मीनिंग क्या है कि यहाँ पे हमें जैसे कि रोड हाईवेज, ब्रिज, टनल्स जो हम बनाते हैं, या water and the sewage system बना सकते हैं, टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क एंड ऑल। तो इस तरीके की चीज़ें बनाने के लिए यहाँ पे क्या है, इन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया है, सॉरी इस लैब में एलोकेट किया है फंड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, और जो कि कितना एलोकेट किया है इन जनरल यदि डेवलपिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो 1.5 लाख करोड़ के आसपास। ठीक है, तो इस डेवलपमेंट का इसका एग्जैक्ट एम क्या हो सकता है इस पूरे इस वाले स्लैब का, सॉरी इस वाले पॉइंट का, तो इसका ये है कि भाई quality of life to the citizen. Of course यदि आपके पास हाईवेज है, हॉस्पिटल्स है, स्कूल्स है, टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क है, तो इसका सीधा, अ, सीधा इसका किसके साथ मीन्स हम रिलेट कर सकते हैं, citizens, means quality of life to the citizen. Economic growth होगी, मान लीजिए आपके पास अच्छे हाईवेज है, हॉस्पिटल है, स्कूल है, टेलीकम्युनिकेशन है, एनर्जी या पावर जनरेशन है, तो इसका क्या है, इकोनॉमिक ग्रोथ पे भी सीधा इम्पैक्ट पड़ेगा, जॉब्स क्रिएट होंगे। ठीक है, इसेंशियल सर्विसेज जो भी हमें चाहिए होती है वो भी हमें यहाँ पे मिल सकती हैं। ठीक है, तो ये फंड स्पेसिफाई प्रोजेक्ट जैसे कि building new highways and all, जिस पे हमने अभी बात की है। नेक्स्ट हम यहाँ पे क्या करें कि सोशल सिक्योरिटी मेजर्स भी इस बार के हमारे बजट में रखा गया है। तो देखो इस, अ, सोशल सिक्योरिटी बजट में पहला तो हमारा हमेशा ही एक पहला ये रहता है कि, अम, सबसे इम्पोर्टेंट जो हमारा ये होता है वो है हमारा एजुकेशन लोन। तो इस बजट 2024 में क्या है, सोशल सिक्योरिटी में क्या पहला तो इम्पोर्टेंट एजुकेशन लोन को up to 10 lakh for the student studying in the domestic institution, इनका इंटरेस्ट रेट कितना 3% के अंदर, मीन्स एजुकेशन लोन अब कितने तक मिलेगा हमें 10 lakh for the student. And loan up to 7.5 lakh का जो होगा इंडिविजुअल के लिए, वो मीन्स उसे कौन बैक करेगा, government fund for the promotion of business skill and development. ठीक है, अब हम बात करते हैं कि ये तो यहाँ तक हमने अभी तक यहाँ तक हमने बात किया कि हमारे इस बजट के हमें क्या-क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं, पर ऑफकोर्स एक चीज़ होती है कि जहाँ पे बेनिफिट है उसके कुछ ना कुछ थोड़े कॉन्स भी होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम निगेटिव इम्पैक्ट देखते हैं हमारे इस साल के बजट का। जो पहला वर्ड यहाँ पे, सॉरी जो पहला, अ, पॉइंट है यहाँ पे वो है हमारा fiscal deficit. See fiscal deficit तो हम सबको पता है कि क्या होता है कि भाई गवर्नमेंट का जो टोटल एक्सपेंडिचर होता है, जो गवर्नमेंट हमारे ऊपर एक्सपेंडिचर कर रही है और उसमें से जो रेवेन्यू उनको जनरेट हो रहा है, उस रेवेन्यू को जब हम उसमें से माइनस करते हैं तो जो चीज़ हमें मिलती है उसे हम क्या कहते हैं, फिस्कल डेफिसिट। तो इन शॉर्ट यदि फिस्कल डेफिसिट का मैं और अच्छे से बताने की कोशिश करूँ, मीन्स क्या है, यदि इसका फॉर्मूला यदि याद रखें तो total expenditure minus total revenue is called the fiscal deficit. ठीक है, तो इस फिस्कल डेफिसिट को, अ, यहाँ पे, अ, मीन्स क्या क्या है, ये क्यों हो रहा है, पहले तो ये समझते हैं कि फिस्कल डेफिसिट क्यों होता है। पहले तो भाई यदि गवर्नमेंट का क्या है, स्पेंडिंग बढ़ रहा है, तो अभी तक हमने देखा कि जो चीज़ें हमें बेनिफिट दे रहे हैं तो वो बेनिफिट देने के लिए गवर्नमेंट को क्या है कि उनका जो, अम, क्या कहते हैं, अम, स्पेंडिंग है वो हम लोगों पे क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा। तो मान लीजिए वो अभी इंक्रीज कर रहे हैं, मतलब कहीं ना कहीं उनका रेवेन्यू जनरेशन जो है या टोटल रेवेन्यू वो क्या होगा, वो कम होगा।
तो वो यदि हम माइनस करेंगे तो इन शॉर्ट उनका फिस्कल डेफिसिट क्या है वहाँ पे बढ़ेगा। I am sorry, तो टोटल रेवेन्यू को यदि फिर जितना वो रेवेन्यू उस पर डाल रहे हैं वो यदि हम माइनस करेंगे तो उन्हें क्या मिलेगा, डेफिसिट मिलेगा। ठीक है, तो इसके अलावा हम, अम, दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ यदि डेफिसिट है मतलब हम क्या देख सकते हैं कि भाई टैक्स रेवेन्यू में रिड्यूस, रिडक्शन हुआ। हमने देखा एक स्लैब में एक पॉइंट में कि वहाँ पे उन्होंने क्या किया है कि टैक्स को क्या किया, रिड्यूस किया, सिंप्लीफाई किया। तो मीन्स क्या है कि reduction of the tax revenue. तो इसका सीधा इम्पैक्ट किस पे पड़ेगा कि जो हमारी इकोनॉमी है वो डाउन टर्न में आएगी। ठीक है, तो अब ये, अ, कैसे मीन्स फिस्कल डेफिसिट जो कि इस बार का हमने कितना रखा है 4.9, तो ये क्यों रखा है और इसका क्या, अ, मीन्स किस तरीके का इम्पैक्ट पड़ता है। तो पहली तो मेन बात क्या होगी कि यहाँ पे इन्फ्लेशन बढ़ेगा। I again repeat, क्या बढ़ेगा हमारे यहाँ पे इन्फ्लेशन, क्योंकि इंक्रीज मनी सप्लाई। गवर्नमेंट क्या है कि मनी को पकड़ के नहीं रख रही है, वो इंक्रीज कर रही है ताकि जो चीज़ें हमें मिल रही हैं आसानी से वो और अच्छे से मिल सके। तो पहला यहाँ पे क्या होगा, इन्फ्लेशन इंक्रीज होगा। दूसरा चीज़ क्या होगा, हायर इंटरेस्ट रेट या इंक्रीज होगा इनका डेट बर्डन। पता नहीं कर्सर क्यों मेरा ये हो रहा है। दूसरा क्या होगा, डेट बर्डन भी इंक्रीज होगा। देखो जैसे कि इस पॉइंट में मैंने कहा कि इस साल का हमारा फिस्कल डेफिसिट कितना रखा है हमने, 4.9% ऑफ द जीडीपी ये हमने सेट किया है। तो इसका मीनिंग क्या है कि for every hundred rupees means जो 100 रुपये है ना ऑफ द जीडीपी, वो क्या है, गवर्नमेंट प्लान टू बोरो, वो गवर्नमेंट क्या करेगा, बोरो कितने रुपीस में, चार पॉइंट नब्बे मीन्स फोर रुपीज़ नाइन्टी पैसे में टू फाइनेंस इट्स स्पेंडिंग। तो पहला जो कौन सा रहा है वो क्या है हमारा फिस्कल डेफिसिट। ठीक है, सेकेंड क्या कहा मैंने, रिड्यूस ग्रांट। देखो यहाँ पे एक साइड उन्होंने क्या, वहाँ पे हमने कहा कि भाई उन्होंने ग्रांट्स को कहीं ना कहीं इंक्रीज भी किया है, जैसे कि लोन को सबने क्या किया है, आसान किया है, पर कुछ ग्रांट्स को इन्होंने यहाँ पे रिड्यूस किया है इस, अम, बजट में, जैसे कि higher education regulator and the prestigious institution. देखो ये दोगलापन तो वर्ड यूज़ नहीं कहूँगी, पर हाँ बच्चों के एजुकेशन के लिए इन्होंने लोन, जो हमें एजुकेशन लोन मिलता है उसको ज़रूर उसका जो एक, अम, पॉइंट है मीन्स 10 लाख तक उसको इंक्रीज़ किया है, पर एट द सेम टाइम इन्होंने क्या किया है कि ग्रांट को भी रिड्यूस किया है, कहाँ पे, एजुकेशन रेगुलेटर्स के ऊपर या प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशन। तो इसका सीधा इम्पैक्ट किस पे पड़ेगा, हमारे क्वालिटी ऑफ एजुकेशन पे। अपार्ट फ्रॉम that इन्होंने इंक्रीज की है हमारी कस्टम ड्यूटी। देखो इंक्रीज कस्टम ड्यूटी ये करने के पीछे रीज़न क्या है, तो पहला तो मैं वर्ड यूज़ करूंगी कि भाई जनरेशन ऑफ द रेवेन्यू, कहीं ना कहीं यहाँ पे भी मैंने कहा कि डेफिसिट हो रहा है, ठीक है, तो इस डेफिसिट को हमें रीजनरेट करने के लिए भी यहाँ पे हम कस्टम ड्यूटी को इंक्रीज ए वर्ड यूज़ करेंगे। पर कस्टम ड्यूटी को इंक्रीज करना सिर्फ जनरेशन ऑफ रेवेन्यू यही इसका मीनिंग नहीं है, पर इसके अलावा हम ये कह सकते हैं कि जो हमारे इंडिजीनियस या जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है उसको भी हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं। कैसे, कि जैसे कि हमने कस्टम ड्यूटी को क्या किया यहाँ पे इंक्रीज किया। तो इसकी वजह से क्या होगा कि हमारा जो ट्रेड डेफिसिट है वो भी समहाउ क्या होगा, रिड्यूस होने में इसमें हेल्प होगी। And the most important thing क्या होगी कि हमारे लोगों में सेल्फ सफिशिएंसी बढ़ेगी, ठीक है, सेल्फ सफिशिएंसी बढ़ेगी क्योंकि जो भी गुड है, जो भी एक्सपेंसिव या मोर एक्सपेंसिव गुड है, वो यहाँ पे हम क्या करेंगे, खुद ही बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। पर इसको यहाँ पे मैंने क्या कॉन्स में रखा है कि भाई कस्टम ड्यूटी को इंक्रीज, तो ये कॉन्स में भी रखा है। अभी मैंने इसके पॉजिटिव बताया, पर यदि निगेटिव की बात करें तो ऑफकोर्स जो चीज़ अभी सपोज टू बी हम चाइना का कोई माल, कोई भी एक आधा प्रोडक्ट या टी पॉट मान लीजिए हम सौ रुपये में खरीदते थे, अब कस्टम ड्यूटी उसकी इंक्रीज हुई तो ऑफकोर्स उसकी प्राइस क्या होगी, इंक्रीज होगी, means higher price for the consumer. तो अभी हमारे सामने जो भी चीज़ है वो क्या होगी, इंक्रीज इसमें आएगी। कॉम्पिटिशन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि कॉम्पिटिशन रिड्यूस होगी तो उसका सीधा इम्पैक्ट किस पे पड़ेगा, हमारे इकोनॉमिक इकोनॉमिक इफिशियंसी पे पड़ेगा, ठीक है। And the potential trade war यहाँ पे स्टार्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो नो इंडेक्सेशन बेनिफिट, ठीक है। पहले तो समझते हैं इसका मीनिंग क्या है कि यहाँ पे एक वर्ड आपको समझ में आया है कि I use word benefit. Benefit मतलब जो भी चीज़ हम कर रहे हैं उसके ऊपर जो है हमें बेनिफिट मिल रहा है। इस पॉइंट में मैंने एक ही वर्ड यूज़ किया, sale of the property and all, इन्हीं जो बेनिफिट्स हैं, पर इसका सिर्फ इसी में हम इस मीनिंग को नहीं रखेंगे। यदि इसको इंडेक्सेशन की यदि बात करें मीन्स टैक्स बेनिफिट या डिडक्शन एंड द एग्जेम्पशन, जो भी इन्फ्लेशन में हो रहा है ना उसमें से क्या करना है हमें, डिडक्ट करना है, डिडक्शन करना है या एग्जेम्पशन करना है, मीन्स बेनिफिट्स जो मेंटेन करेगा परचेसिंग पावर, परचेसिंग पावर को मेंटेन करने के लिए जो हम बेनिफिट देते हैं उसको यहाँ पे इन्होंने क्या किया, नो इंडक्शन बेनिफिट्स मीन्स यहाँ पे नहीं के इसमें डाला है। तो इसका मीनिंग क्या है कि ये करने के पीछे गवर्नमेंट पहला तो क्या इनका मेन काम क्या है कि एक साइड गवर्नमेंट क्या है कि पैसे दे रही है, ठीक है, पैसे दे रही है, पर समहाउ उस पैसे को इनको क्या करना पड़ेगा, कंस्टेंट भी करना पड़ेगा। सो ये बेनिफिट कहीं ना कहीं यहाँ पे इन्होंने रिड्यूस किया है। कॉम्प्लेक्सिटी मतलब complexity to the tax system, the government might have opted for the simplicity, क्योंकि यहाँ पे हमने सिंप्लिसिटी को ये किया है, ऑफर की है या सिंप्लिसिटी यहाँ पे लाई है किसके अंदर, टैक्स सिस्टम के अंदर, तो that due to which again हमने यहाँ पे नो इंडेक्सेशन बेनिफिट्स यहाँ पे लगाए हैं। तो इसका बेनिफिट का यदि पॉजिटिव देखो तो इसके कुछ निगेटिव इम्पैक्ट्स भी होंगे, ठीक है। तो ये क्या करेगा, रिड्यूस करेगा आपकी purchasing power, like tax benefit lose value over the time due to inflation, क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो ऑफकोर्स उसकी जो वैल्यू है वो क्या होगी, लॉन्ग टाइम में लूज होगी। तो ये पहला आ, हमारे बजट में इसको हम कॉन्स में रखेंगे, या increase tax burden and inequality. Now the last one is the increase S T T. See, पहले तो हम ये समझते हैं कि एस टी टी का फुल फॉर्म क्या है। एस टी टी मीन्स क्या है, securities transaction tax. Again I repeat, security transaction tax. और ये पॉइंट यदि आप समझ रहे हो तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं हम सिंपली कि जो टैक्स है उसके उस सॉरी जो टैक्स है उसे हम क्या देने प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे सिक्योरिटीज, ठीक है। तो ये ट्रांजेक्शन लाइक इन्वॉल्विंग सिक्योरिटी, जैसे किस किस पे ये सिक्योरिटी uh, हमें यहाँ पे मिल रही है, जैसे कि हम कह सकते हैं किस पे, bond, stock, derivatives and all पे।
ठीक है, तो इसके पीछे ना सेवरल रीजंस है कि इन्होंने एसटीटी को क्या किया है, यहाँ पे इंक्रीज किया है। पहला तो सबसे इंपॉर्टेंट अगेन रेवेन्यू जनरेशन। देखो एक साइड यदि हम रेवेन्यू जनरेट नहीं करेंगे और सिर्फ हम उनमें क्या एक्सपेंड एक्सपेंडिचर करेंगे तो क्या होगा, हमारा फिस्कल डेफिसिट जो यहाँ पे रखा है उससे भी ज़्यादा जाएगा। तो समहाउ हमें क्या करना है, रेवेन्यू को जनरेट भी करना है और इस वजह से भी सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन टैक्स को यहाँ पे हमने क्या किया, इंक्रीज किया। या स्पेकुलेटिव ट्रेडिंग जो अब तक हमारे कंट्री में चल रही थी उसको भी डिक्रीज करना है या डिस्करेज करना है, और ये भी एक रीज़न है जिस वजह से सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स को क्या किया हमारे बजट में इंक्रीज किया गया है। या रिड्यूस करनी थी हमें मार्केट वोलेटिलिटी एंड ऑल। ठीक है, पर इसके ये जो मैंने अभी कहा कि इंक्रीज के मैंने आपको पॉजिटिव इंपैक्ट्स बताए, पर यहाँ पे हम निगेटिव की मीन्स कॉन्स की बात कर रहे हैं, तो इसका ये क्या होगा कि इंक्रीज कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टर, जो भी बजट स्टॉक या बॉन्ड्स में, सॉरी बजट कह रही हूँ, जो भी कोई किसमें स्टॉक बॉन्ड या डेरिवेटिव में इन्वेस्ट करेगा तो उसे हम इन्वेस्टर कहते हैं, तो उस इन्वेस्टर की जो कॉस्ट है इन्वेस्ट करने की वो क्या होगी, इंक्रीज होगी। रिड्यूस होगा मार्केट लिक्विडिटी, ऑफ कोर्स अब उनके पास पैसा नहीं है तो लिक्विडिटी जो मार्केट के वो क्या होगी, रिड्यूस होगी। ट्रेडिंग वॉल्यूम्स भी यहाँ पे डिक्रीज होगा और इसका सीधा इम्पैक्ट हमारे किस पे पड़ेगा, इकोनॉमिक ग्रोथ पे। ठीक है, आज के इस वीडियो में हमने सिर्फ बेनिफिट्स की बात की, हम टोटल एंड द डिटेल में डिस्कस करेंगे हमारा बजट कमिंग वीडियो जो कि संडे को आ रहा है। अपार्ट फ्रॉम दैट यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe ज़रूर करें।